हे दोस्तों, welcome to STUDY IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूँ Electricity Amendment Bill के बारे में, जिसका यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा है Punjab के अंदर। तो हम लोग देखने वाले हैं कि आखिर ये बिल क्या है और किस वजह से जो Punjab में इसका विरोध किया जा रहा है। मैं आपके साथ इस पूरे बिल के बारे में सब कुछ इन डिटेल डिस्कस करने वाला हूं, जिससे कि आपको इस टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग काफ़ी अच्छी हो सके और अगर आपके एग्जाम में सवाल आते हैं तो आप लोग उसका जवाब दे पाएँ। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं इसी यहाँ पे Amendment Bill के बारे में। लेकिन दोस्तों कुछ भी स्टार्ट करूँगा उससे पहले चाहूँगा आपको बता दूँ कि अनअकैडमी की परफॉर्मेंस पिछले दो सालों से काफ़ी बेहतरीन हमें देखने को मिल रही है। जो टॉपर्स हैं दोस्तों, ये लोग अलग-अलग फैसिलिटीज़ का इस्तेमाल करते हुए टॉप कर रहे हैं अपने एग्ज़ाम में। आप लोगों के लिए यहाँ पे 43% का ऑफ दिया गया है। ये दोस्तों जो ऑफ़र है ये 12 अगस्त तक अवेलेबल है, तो आप लोग जाके इन ऑफर्स को अवेल कर सकते हैं। और जब आप लोग ऑफ़र अवेल करेंगे तब आप लोग को जो हमारा कोड है STUDY IAS का वो यूज़ करना पड़ेगा। 0% की ईएमआई की फैसिलिटी भी है, इसको भी आप लोग बहुत आसानी से अवेल कर सकते हैं। 12 अगस्त से नए बैचेज स्टार्ट हैं सभी अपकमिंग ईयर के, तो आप लोग बहुत अच्छे तरीके से आप कह सकते हैं इसमें अपनी तैयारी कर सकते हैं। वैसे ही दोस्तों आप लोग के लिए 14 अगस्त को सुबह 11 बजे होगा UPSC CSE का GS Combat, जो कि आप लोग के लिए इंडिपेंडेंस डे का स्पेशल रहने वाला है। काफ़ी बढ़िया स्कॉलरशिप वगैरह आप लोग को दी जाएगी इसके अंदर। डाउट दरबार है दोस्तों जो कि आपका होगा आज के दिन शाम को 5 बजे होने वाला है, हिस्ट्री और ज्योग्राफी का। आप लोग जाके यहाँ पे फ्री में अपने डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, जो यहाँ पे किसान है Punjab में, वो यहाँ पे जो कॉपीज़ हैं इस बिल की उसे जला रहे हैं। Political parties जो हैं दोस्तों, इस टाइम पे आपको बता दूं कि Punjab के अंदर आपकी Aam Aadmi Party है, आप लोग को पता ही होगा। उसके साथ साथ आप लोग को मैं ये बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारा इसका जो क्रिटिसिज्म है ये वहाँ पे देखने को मिल रहा है। Electricity Bill 2022 को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा गया Parliament में मंडे को, ओके, जब प्रोटेस्ट हो रहे थे। इसके साथ दोस्तों मैं बता दूं कि काफ़ी बार ऐसा भी हो गया है कि जो पावर इंजीनियर्स हैं दोस्तों, उन्होंने प्रोटेस्ट करा बिल को लेके पूरी कंट्री में, जैसे कि Tamil Nadu हो गया, Telangana हो गया, Rajasthan हो गया, ऐसी जगहों पे इस जो बिल है इसका प्रोटेस्ट हुआ था। जो किसान हैं दोस्तों Punjab के, उन्होंने इसकी कॉपी वगैरह भी जलाई और क्रिटिसिज्म का सामना भी करना पड़ा जो वहाँ की पार्टीज़ हैं उनको। जो यहाँ पे Union Power Minister हैं RK Singh, उन्होंने tweet करते हुए बोला कि जो pro-people हैं, मतलब कि यहाँ पे बता दूँ कि इस बात को बताते हुए बोला कि कोई भी जो चेंज है वो उनकी subsidy प्रोविज़न पे नहीं होने वाला है। और एक और बात उन्होंने यहाँ पे हाईलाइट करते हुए बोली, the state can give any amount of subsidy even free power to any category of consumers, no provisions affecting farmer. इस बात को उन्होंने साफ तौर पे अपने ट्विटर में ट्वीट करते हुए लिखा है। तो जो फार्मर हैं जो इसका प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, इस बात को उन्होंने बताया। किन्होंने बताया? हमारे जो Union Power Minister हैं उन्होंने। अब देखिए आखिर इसका क्या अपोजिशन हो रहा है, क्यों यहाँ पे आप कह रहे हैं कि लोग इसका प्रोटेस्ट कर रहे हैं। देखिए अजय पाल सिंह, मैं बता दूं कि जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं Punjab state electricity board engineers association के, उन्होंने बोला है कि इस बिल के अंदर section 42 of the electricity act amend करता है कि अलाउ कर सके नॉन डिस्क्रिमिनेटरी ओपन एक्सेस, कि यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा नेटवर्क का वो अलाउ करेगा प्राइवेट कंपनीज को कि वो अपनी तरफ से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सकें और उन्हें इस काम के लिए लाइसेंस मिलने वाला है। साथ ही दोस्तों इन्होंने फर्दर और आगे बताते हुए यही बोला कि इस बिल के अंदर जो consumers हैं वो यहाँ पे अलग-अलग जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडर्स हैं उनको यहाँ पे आप कह सकते हैं चूज़ कर सकते हैं, जिसको जो बढ़िया लगता है उस तरीके से वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडर को चूज़ करेगा। अभी भी आप लोग इस काम को करते हुए आ रहे हैं। मान लीजिए आपके पास सिम लेनी है आपके पास, तो you have many options like Airtel, Vodafone, Jio ले लीजिए, जियो तो सबके पास मिल जाएगी लमसम। तो इतने सारे ऑप्शंस हैं। वैसे ही ऑप्शन अब आपके पास रहेंगे इलेक्ट्रिसिटी चूज़ करने के लिए भी कि आपको किस कंपनी की इलेक्ट्रिसिटी लेनी है। इस बात को इस प्रोविज़न में बताया है। बस फ़र्क इतना लेके आ गया है कि अब यहाँ पे जो यहाँ पे आप कह सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन के नेटवर्क हैं ये पब्लिक सेक्टर से आप कह सकते हैं कर दिए गए हैं इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज को, जहाँ से आप कह सकते हैं यहाँ पे कहीं ना कहीं पावर सप्लाई की एफिशिएंसी बढ़ने वाली है। भारत देश में ऐसा नहीं है, मैं बता दूं कि बाकी देशों में ये चीज़ें चलती आ रही हैं अभी भी। अब इसके इंप्लीमेंटेशन को क्या कहते हैं, एज पर प्रोटेस्टर इसको क्यों यहाँ पे बात कर रहे हैं। देखिए प्रोटेस्टर की बात माने तो वो क्लेम करते हैं एज पर द बिल मात्र जो गवर्नमेंट डिस्कॉम्स या फिर जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उनके पास यूनिवर्सल पावर सप्लाई रहने वाली है। इससे दोस्तों जो प्राइवेट लाइसेंसेज हैं वो मिलेंगे उन्हें और वो प्रेफर करेंगे कि सप्लाई कर सकें अपने प्रॉफिट मेकिंग एरिया में, मतलब कि बेसिकली इंडस्ट्रियल या फिर कमर्शियल consumers को दे पाएँ, वो लोग छोटे किसानों को नहीं देंगे। इस बात का यहाँ पे आप कह सकते हैं मिलने वाला है। साथ ही उनकी ये भी प्रॉब्लम है, उन्होंने ये बोला है कि अगर ऐसा रहेगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आप कह सकते हैं उन्हें ये चीज़ महंगी पड़ सकती है और वो डिफिकल्ट उनके लिए ये रहेगा कि उन्हें फिर परचेज करनी पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम जनरेटर्स, जो कि यहाँ पे अलग एक यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर का अपग्रेडेशन है वो हमें देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप लोग कह सकते हैं कि थोड़ा सा किसान के लिए या फिर जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनका ये कहना है कि उनके लिए ये चीज़ महंगी पड़ जाएगी अगर कह सकते हैं गवर्नमेंट इन चीज़ों को प्राइवेट कंपनीज के हाथ में दे दें तब। ये बातें हमें पता लगती हैं।
अब क्या एक्सपेक्टेड है कि ये इंप्लीमेंटेशन है या फिर कितना ये इम्पैक्ट करने वाली है पावर एम्प्लॉयज़ को या फिर consumers को। देख लिए, मैं आपको बता दूं कि जो यहाँ पे चीफ हैं P S E B E A के, मतलब कि जो Punjab की यहाँ पे पावर सप्लाई वाले हैं, Electricity वाले हैं, उनके हिसाब से बताऊं कि उन्होंने बोला है कि एज पर अवेलेबल डिटेल्स जो अभी इस बिल में पास करी गई है, जो पास्ड यहाँ पे रहेगा तो करंटली जितने यहाँ पे फॉर्म, जितने यहाँ पे मेजर लॉस हैं गवर्नमेंट के डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज पे, वो इवेंचुअली हेल्प करने वाले हैं कि उसे एस्टेब्लिश किया जा सके एक मोनोपोली कुछ प्राइवेट पार्टीज़ के लिए पूरी कंट्री के पावर सेक्टर के अंदर। जो जनरल सेक्रेटरी है दोस्तों, उन्होंने इस बात पे भी आर्ग्यू करते हुए बोला कि यहाँ पे मोर रिटेलर्स या फिर जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइसेंसेज हैं वो देखने को मिल सकते हैं हमें। जो क्वालिटी है सर्विस की या फिर प्राइस की वो अलग नहीं होने वाली है। आफ्टर ऑल जितने यहाँ पे 80% जो कॉस्ट ऑफ सप्लाई है ये अकाउंट करेगा आपका पावर परचेज ही, जो कि सेम रहने वाला है हर एक डिस्ट्रीब्यूशन लाइसेंस वाले के लिए जो कि उसे ऑपरेट करेंगे किसी एक एरिया में। अब हमारे पास यहाँ पे अलग-अलग रिटेलर्स रहेंगे कि हम लोग उनके हिसाब से अपने आप कह सकते हैं ज़रूरतमंद से यूज़ कर सकते हैं इन चीज़ों को, तो हमारे लिए यहाँ पे थोड़े ऑप्शंस भी और ज़्यादा खुल जाएंगे। ये बातें हमें पता लगती हैं। देखिए मैं बता दूं आपको जो यहाँ पे P S E B E है दोस्तों, ये प्लान कर रही है कि पार्टिसिपेट करवा सके रिलायंस को अक्रॉस दी स्टेट, और यहाँ पे इंटेंसिफाई हो सकता है प्रोटेस्ट। तो जो बिल है दोस्तों इसे यहाँ पे पास ना किया जाए, क्योंकि कुछ यहाँ पे डिस्कशन जो है वो स्टेक होल्डर जैसे कि पावर सेक्टर जो एक्सपर्ट्स हो गए, जो इंजीनियर्स हो गए, जो consumers बॉडी होगी, इनके साथ रहना बाकी रह गया है। तो ये बातें हमें पता लगी। उनका ये कहना है कि आप लोग पहले इन सबसे डिस्कस कीजिए, उसके बाद इसको पास करिए, वरना कहीं ना कहीं ये नुकसान देगा और इससे प्रॉब्लम भी हो सकती है आगे। ओके, आई होप दोस्तों कि अब आपको जो चीज़ें हैं वो क्लियर हुई होंगी कि किस तरीके की जो बातें हैं वो हमें पता लगती हैं यहाँ पे। अभी मैं बता दूं कि सिर्फ ऐसा नहीं कि Punjab यहाँ पे कर रही है फिर भारत देश के अंदर ये पहली बार ऐसा हो रहा है, पर इसके साथ साथ जो यूके है वो उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है, जहाँ के अंदर मैं बता दूंगा आप लोग को कि वहाँ पे एडॉप्शन लिया गया है फैकल्टी मॉडल्स consumers का, जहाँ पे अगर उन्हें पे करना पड़ता है, अगर ये जो चीज़ है ये एक्सेस हो जाती है 2.6 बिलियन पाउंड से, तब उन्हें यहाँ पे एक्सेस पे करना पड़ता है पैसा, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। तो वो भी किसके लिए, कंपनी के लिए, हम जैसे जो लोग हैं, जो किसान हैं, इनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है, इस बात से हमें पता लगता है ये सब कुछ। ओके, आई होप कि अब आपको थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग हुई होगी और आप लोग को पता लगा होगा कि आखिर ये जो नया Electricity Bill है इसमें जो Amendment किए गए हैं ये कैसे फ़ायदेमंद देने वाले हैं। अगर अभी कोई आपका डाउट है तो उसको क्लियर करने के लिए आप लोग मुझसे अपने सवाल पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे टॉपिक के साथ। Till then take care and have a nice day.